जो भी इस क्रोज का कारण है, अब वही इसके परिडाम का भागी बनेगा। मैं तो उसे मसल्ले के लिए आतुर हो रहा हूँ। किन्तो वो स्थान तो बहुत दूर प्रतीत हो रहा है। समय से मैंने एक टोकरी मोदक तक नहीं चके। ऐसे मैं वहाँ जाओंगा कैसे। मूशक जी को बुलाता हूँ। मूशक जी, मूशक जी। यह जिसका भी दुश्कृत्य है, उसे अब उचे दंड दूँगा मैं। प्रभू, प्रभू, मैं आगे प्रभू। प्रभू, आम्धा दे बुला ही लिए, मुझे! मैंने नहीं बुलाया, किसी को नहीं बुलाया मैंने? नहीं बुला आताच, प्रभू, अभी तो आपका सवर सुना मैंने, जेलास में इतना सुंदर दिवस था आज य। तोकर उपवण में विश्राम कर रहा था प्रभू। आकास में में को की सुन्दर अखरतियां देखकर प्रकरती का आनन्द लेते हुए। मैं बस नित्रा में खोने ही वाला था। और ते भी आपके सर मेरे कानों में गुझा। मुशल जी, मुशल जी। मैंने कहो ना, मैंने किसी को नहीं बुलाया। प्रभू, आप पुरा मत बन लिएगा। किम्तों इन दुना आपको एक क्रियत दा रहें, प्रभू। मुशल जी। और प्रभू। प्रभू। मुशल जी, आप यहां क्या कर रहे हैं। कितने समय से पुकार रहा हूँ मैं आपको। आप पेरे मार्ग से हटने का कष्ट करेंगे। प्रभू। कैसी माय आई है। आप है यह वो आप है। मुशल जी, हम दोनों ही मैं हूँ। अब चलिए, शीकर हमें कहीं पहुँचना है। मैं आपको मार्ग में सब कुछ समझा दूँगा। अचीतिया प्रभू। अचीतिया आपकी आग क्या। हाँ मुशल जी, आप शीकरिता कीजिए। अचीतिया प्रभू। मिराजिये। अब मैं उपर जाकर देखता हूँ। शड़ने 맞아। मैं अचीतिया ऊचीतिया देखता लिएकर कीजिए। को अचीतिया आपकीजिया तिक थांग मैं भी चन्ने का प्रियास करता हूँ प्रभू! चरिये मुशक जी! आप प्रभू! प्रयास कीजिये! क्या हमारा वाँ जवाव श्यक है प्रभू! यह चर्णा मेरे लिए संभव नहीं! और थोड़ा बन लगाए मुशक जी! साहस रखिये! तभी चर्णा संभव हो पाएगा! चलिए मुशक जी आगे बढ़िये! मुशक जी थोड़ा और! मुशक जी शीगृता कीजिये! और प्रयास कीजिये! मैं अपने अन्य स्वरूप में शिखर तक पहुँच चुका हूँ! मेरे अन्य स्वरूप पर द्रिष्टी बनी रहे ये अनिवार ये है! शीगृता कीजिये मुशक जी! शीगृता कीजिये! आगे बढ़िये! अन्य स्वरूप आपनी आपनी अन्य स्वरूप पर द्रभू अन्य स्वरूप अन्य स्वरूप मुशक जी! मूशक जी को उलाहना मत दो, इसमें उनका कोई दोश नहीं है, मुझे ग्याद है कि तुम क्रोध से आवेशित हो रहे हो, किन्तु मेरा सुचाव है, गहरी सास भरकर तुम अपने क्रोध पर नियंद्रन करो स्मरन रखना, हम तुम्हारे क्रोध से उस स्त्रोध तक पहुचना चाहते है इस क्रोध को स्वयम पर हावी मत होने दो, क्योंकि ये क्रोध तुम्हारा मूल स्वभाव नहीं है वो देको बहाँ आपके इस मनोहर रूप पर जिसकी भी द्रिष्टी पड़ेगी चंद्रदेव वो कलंकित हो जाएगा वही लाल उर्जा अपने जन्म दिवस से ही मैं बार-बार उतेजित हो उड़ता हूँ हाँ मुझे भी बड़ा विचित्राभास हुआ जैसे कोई बाहरी उर्जा मेरे भीतर प्रवेश कर रही है प्रतीत होता है कि जो हमारे क्रोद के मूल में उर्जा है हमें उसका स्रोद प्राप्त हो गया है जो ही हो मैं तबस इतना चाहता हूँ कि मुझे एक ही समय पर प्रभु के इन दोनों रुपो का वाहन ना पुन्ना कोड़े जब हम इस त्रोद तक पहुच ही गए है तो आगे बढ़ कर इसका निरेक्षण भी कर लेते हैं उचित कहा तुमने मुझे अपने क्रोध को नियंत्रण में रखना ही होगा मुषक जी क्या हुआ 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 मुशक जी, ये क्या कर रहे हैं? मुशक जी, प्रतीत होता है आप भी किसी के प्रभाव में आकर अपना मूल सुभाव खो बैठे हैं इस खरे को ख्षती मत पहुचाएं मुशक जी, चाने दीजिये से मुशक जी, यदि आपने इस निरे प्राणी को तनिक भी ख्षती पहुचाई तो आप अपने संपूर्ण जीवन में स्वयम को ख्षमा नहीं कर पाएंगे इसलिए अपने नेतर बन कीजिए, गहरी स्वास लेकर अपने ग्रोध को शांत कीजिए और जाने देजिये इस वंचर खरे को प्रभू, उझे भी उसी क्रोध का भास हुआ जोतने समस्थे आपको हो रहा था प्रभू मेरे विचार से तुम्हें और मुशक जी को यहीं रुकना चाहिए ये उर्जा विध्वन्स कारी है इसका प्रभाव तो अब मुशक जी भी छेल चुके है यदि तुम सब और आगे बढ़े तो कदाचित इस उर्जा की प्रभाव से प्रभावित होकर कुछ अनिष्ट भी कर सकते हो मैं ही आगे बढ़कर देखता हूँ क्या रहस्य है इसके पीछे तब तक तुम यहीं रुको उचित है तब तक मैं और मुशक जी वहां से निगरानी रखेंगे अम नमा शिवाई ओम नमा शिवाई ओम नमा शिवाई कौन हो तुम कौन हो तुम जो यहां आकर मेरे तप में व्यवदान डालने का दुस्सा हस कर रहे हो मैं कडेश वास्त्विक्ता में उनके दो ही पुत्र है कुमार कार्थिकेजी और प्रथम पूज्य गणेश ची अच्छा तो तुम हो गणेश तुमसे पूर्व मैंने प्रश्न किया था बताओ कौन हो तुम भूम भूम हूँ मैं ये कौन है जिनका व्यक्तित्व एक अनोखी दिव्य दीप्ति से प्रकाशित है जिनका रंग रूप इतना मनोहर और आकर्शक है जिनके मुख पर क्रोध अवश्य है किन्तु दुष्टता नहीं इनकी लाल उर्जा के उत्पास से हम त्रस्त अवश्य है किन्तु इनके भीतर छिपी सकारात्मक्ता का भी आभास हो रहा है मुझे इसलिए ये कोई असुर्तो कदा भी नहीं तो फिर ये ऐसी विनाशकारी उर्जा का स्रिजन क्यों कर रहे है महादेव पुत्र हो तुम किन्तु तुम तो तनिक भी महादेव के समान प्रतीत नहीं होते महादेव का लंबा कद है उनका गठीला बलिश्य शरीर तो उनके अत अधिक तो मैं महादेव के समान हूं गरेश मेरी छोड़ो मैं जैसा हो उचे थो किन्तु तुम तो महादेव की तपस्या करते हो उनका नाम जबते हो और फिर ऐसी उग्रूर विनाशकारी उर्जा का निर्मान करते हो और तुमने अपने इस उग्रूर्जा का लक्षित मु किन्तु ये कैसे संभव है मैं तो एक तुछ और साधरन तपस्वी हूं जो महादेव का ध्यान अपनी और आक्रिष्ट करने हे तु उनकी तपस्या में लीन है तुम तो प्रतम पूची गडेश हो महादेव के प्रिये पुत्र हो और तुम नेरी उर्जा से प्रभावित हो मुझे ऐसा क्यों आभास हो रहा है जैसे इनका कोई व्यक्तिगत द्वेश है मुझसे देखा महादेव मैं तो आपके प्रिये पुत्र से कहीं अधिक प्रभावी हूँ अपनी उर्जा के प्रभाव में बांध लिया मैंने उससे स्वयम को महादेव का भक्त कहते हो और इतना भी नहीं समझते कि तुम्हारी उर्जा कितनी हानिकारख है देखो इस स्थान को देखो अपने तब स्थाल को देखो प्रकृती ने जैसे इस स्थान का परित्याग कर दिया है बंजर बन गया है ये स्थान अपने तन से उत्सर प्रजित होने वाली इस उर्चा को यही रोक लोग यह यह खैलाश नहीं मेरा इस्थान है यहां आकर मुझे आदेश देने वाले तुम कौन होते हो कहलाश वासी होंगे तुम्हारे इसने ही तुम्हारे भक्त वो सभी देवता जो तुम्हारे जन्दमोच सबका आनंद मनाते हैं नित्तिकान करते हैं किन्तु यहां देखो सर्वता अकेले हो तुम कोई नहीं है तुम्हारे यहां इन्हें मेरे जन्मुस्ताव की सूचना कैसे है तो क्या यह स्वयम भी वहां गए थे नहीं प्रबू माने तुम्हां सभी अतुजियों का स्वागत किये था यह वहां वहां कैलाश पर होगे तुम जगतपिता महादेव और मातापार्वती के प्रियप पुत्र और हाँ अपने भ्रातादेव सेनपति का भी साथ प्राप्त होगा तुम्हें किन्तु यहां तुम मात्र और मात्र गणेश हो किया होगा तुमने बड़े-बड़े असुरों का संघार और हाँ, अपनी चतुराई से सरवादिक बुद्धिमान असुरों को भी अपनी बुद्धी से पराजित किया होगा तुमने ये भी ग्यात है मुझे कि सवी देवताओं को यहां तक अपने भ्राता को भी संसार की परिक्रमा करने में अवश्य पराजित किया है तुमने जिसके कारण तुम्हें परधम पूज्य होने का अधिकार प्राप्त हुआ है किन्तु यहां तुम्हें कोई पूजने वाला नहीं है और होगे तुम नारायन और ब्रह्मुदेव के चहेते की होगी तुमने कठोर तपस्या ज्ञान प्राप्ति के लिए और माता से पाए होंगे सभी प्रकार के शक्तिशाली अस्त्र शस्त्र किन्तु इसमन रखना जो मेरे शरीर से उर्जा प्रवाहित हो रही है वो तुम्हें भी नश्ट करने में सक्षम है गनेश अपने क्रोध पर नियंतरन रखो शान्त हो जाओ जैसे किसी बवंधर में तीवर वायू का प्रवाह होता है उसी प्रकार तुम्हारे भीतर प्रवल क्रोध प्रवाहित हो रहा है ये तो ग्यात हो गया था मुझे किन्तु अब मुझे तुम्हारे भीतर अंतहीन इर्श्या का भी आभास हो रहा है इर्श्या? जै प्रवू? प्रवू? क्या है ये इर्श्या? मुशक जी, इर्श्या तो वो भावना है जो किसी वास्तविक अत्वा कालपनिक अभाव के बोध से उत्पन्न होती है और जिसका आभास तभी होता है जब हम केसी से अपनी तुलना करते है और हमें इस बात का ख्षोब होता है कि जो अन्य किसी को प्राप्त है और जिससे हम भी योग्य है, हम उससे बन्चित है किन्तो ऐसा क्या है, जो मेरे पास है और इनके पास नहीं प्रभू मुझे क्या थे, आपके सूण क्या मुशक जी? प्रभू, इर्श्या का तो कोई भी कारण हो सकते हैं मैं आप देखें, आपके पास सूण है, उसके पास नहीं और ये भी संबर है, कि आपके बड़े-बड़े लटके कान उन्हें देखकर इसके भीतर ये भावना उमड़ती हो ओहू, आप समझा प्रभू कथाजित, मेरे ही कारण ये सब हो रहा है उसे इस बात की इर्ष्या है, कि मैं आपके साथ हो प्रभू उसके साथ नहीं, ओहू, कितना मुर्ख है वो मैं अभी जाकर उसे सबस्पष्ट कर देता हूं प्रभू समझा देता हूं उसे सावधान मुशक जी, उनके पास चार हाथ है और वे एक अत्यंत प्रवीन योद्धा भी प्रतीत होते है किन्तु मेरे प्रतीत ने इर्ष्यालू क्यों है ये भॉम कौन है ये, और क्या है इनका वास्तिविक परिचे मुझे तो ऐसा प्रतीत हो रहा है कि ये कोई सदात्मा ही है, जिसे उनकी इर्ष्या ने भटका दिया है कदाचित ये ग्याद करने के लिए मुझे ही वहाँ जाना होगा और इससे भी अधिक ये ग्याद करने कि वो मुझसे इतना क्रोधित क्यों है मैं तुम्हे एक अंतिम चेतावनी दे रहा हूँ मेरे बारे में इतना सब कुछ ग्याद होने पर भी ये प्रश्न तो मुझसे पूछ रहे हो मेरे सभी प्रश्नों के उत्तर इस पुरुष की पहचान से ही उजागर हो सकते है कि कौन है ये मैं भूदेवी हूँ मेरे अपनी कोई संतान नहीं आपके स्वेट की जो खून मुझ पर गिरी उस्ते इस बालक का रूप ले लिया महादेव आप उसे मेरे पुत्र के रूप में भेट दे दीजे आज से तुम्हारा पुत्र कहलाएगा और तुम्हारे नाम से जुड़कर इसका नाम होगा भूब भूब ये ये तो इसका मतलब है ये मेरे ब्राता है प्रभू कताशीत आपको उसूर अपने दृष्टे डाली चाहिए उसूर देखे प्रभू बस इतना ही प्रणाम आताभू देवी आपने अपनी अंतर दृष्टी से जो देखा वो सत्य है गडेश जी भौम महादेव का पुत्र है अब आपको ही कुछ करना होगा अनिधा महादेव के दो पुत्रों में महायुद्ध छिड़ जाएगा घोर अनर्त हो जाएगा मैं तुम्हें परियाप्त चेतावनी दे चुका हूँ गौम किन्तु आप मैं स्रिष्टी को तुम्हारी उग्र उड़्जा के प्रकोप से रक्षित करूँगा तुम्हारा ये एंकार ये विश्वास कि तुम मुझे पराजित कर सकते हो हास्यास्पत है तुम रोकोगे मुझे तुम्हें कदाचित तनिक भी भान नहीं कि मैं कौन हूँ अब मैं अपने वार से तुम्हें उचित परिच्छे दूँगा समाल सको तो समालो मेरा वार तुम्हारा ये एंकार ये विश्वास कि तुम मुझे पराजित कर सकते हो हास्यास्पत है तुम रोकोगे मुझे तुम्हें कदाचित तनिक भी भान नहीं कि मैं कौन हूँ क्योंकि वीर अपना परिच्छे अपने शब्दों से नहीं देते उनका पराक्रम ही उनका परिच्छे होता है अब मैं अपने वार से तुम्हें उचित परिच्छे दूँगा समाल सको तो समालो मेरा वार नहीं गडेश हमारे इस युद्ध में रथमवार तुम नहीं करोगे तुमसे पूर मैं तुम पराक्रमण करूँगा तुम युद्ध करोगे मुझसे इतना दुस्साहस तुम्हारा तो लो भॉम तुमने स्वयम अपने विनाश को चुनौती दी है तो अब उसका सामना भी करो अब ऊपने अब खाया स्वर्ण स्वर्ण अध सामन स्वर्ण ये क्या किया तुमने? हमारे और इसके मर्धि में क्यों आ गए तुम? तुमने मेरी योजना ही द्वस्ते कर दी अन्यथा मैं अब तक इस एहंकारी भौम का अंत कर चुका होता तुम्हें ग्याद नहीं, तुम्हें क्या करने जा रही थे? मैंने तुम्हें समझाया था ना, अपने क्रोध पर नियंदरन रखना कैसे रखूं अपने क्रोध पर नियंदरन? जब मेरे क्रोध का श्रोध ये भॉम मेरे समक्ष है इससे नश्ट कर मैं अपने क्रोध को सदैव के लिए समूल मिटा देना चाहता हूँ यदि कोई क्रोधित है इसलिए उसका नाश कर दो ये उचित तो नहीं और भॉम के क्रोधित होने काक Animals है जो मुझे ग्यात हो गया है और तुम्हें भी ग्यात करना चाहिए तब तुम उसके क्रोध के मूल कारण को समझोगे नहीं समझना मुझे, कुछ नहीं समझना इस भॉम को उचित-पार सिखाने से अब मुझे कोई नहीं रोख सकता इसलिए क्रोध में अपना आपाक हो रहे हो हाँ वही उग्रूर्जा जिसे लौटाना अस्विकार किया है इसने अब हटो मेरे वार्ग से इसकी उग्रूर्जा का उचित प्रयोग करना है मुझे अंत करना है इसका मुझे तुम कौन होते हो मेरांत करने वाले गडेश बहुम आप कुछ शणों के लिए शान्त रहेंगी क्या आप ये देखने में सक्षम नहीं मैं स्वयम को ही शान्त करने का प्रयास कर रहा हूँ और आप अपने उग्र शब्दों से अगनी में ग्रित का कार्य कर रहे है अच्छा तो अब तुम इसकी ओर से बोल रहे हो और मेरे ही विरुद्ध हो गए हो गनेश मुझे सुनो शान्त हो जाओ यहां किसी युद्ध अत्वा रक्त पात की कोई आवशकता नहीं है तुम्हें आवशकता हो ना हो मुझे आवशकता है मैं इस युद्ध के कारण को अभी कर देता हूँ गणेश हटो मेरे मार्ग से अभी इसी एक शड़ अन्यथा क्या तो मुझ पर वार करोगे मुझ पर ज़ए बहीं बहीं होते तो तुम्हें मुझ भूर करोगे हैं यहां होते तो तुम्हें कुछ पर वार करने के लिए बहुत कठोर दंड देते कहलाश लोटने पर उन्हें अवश्च्य बताऊंगा मैं फिर देखना भाईया यहां होते तो दंडे तुम होते इस एहंकारी रक्तवर्णी युवक की रक्षा करने और मेरे विरुद्ध जाने के लिए और उन्हें तो तुम कुछ तब कह सकोगे जब मैं कहने दूँगा तुम्हें अब मैं सर्व प्रथम तुम्हें बाढ़ूँगा फिर इस भौम का भी उचित उपचार करूँगा स्थिती तो नियंतरण के बाहर जा रही है और ये सब भौम के उग्र धूम्हें के कारण हो रहा है जो गणेश अर्धात मेरे उग्र स्वरूप के उपर मन रहा कर उसे और भी आविशित कर रहा है उसको इस धूम्हें की प्रभाव से रिक्त करना होगा मुझे और तब मैं उसे भौम का वास्तविक परिचर दूँगा किन्तों ये तभी संभव हो पाएगा जब मैं भौम को किसी प्रकार शांत कर उनके प्रभाव को रोग सकूँ के बार भी आविशित कर रहा हो प्राव को रहा है के बार भी आविश्ग कर रहा है झाल झाल अद्भुत है इस दिव्विबालक की लीला कितनी सरलता से इसने ना केबल मुझे अपितु अपने क्रोधी प्रतिरोप को भी शांत करा दिया इसकी उपस्तिती मुझे चर्शांती का आभास करा रही है ना मन में क्रोध और ना कोई इर्शा का भाव ही उत्पन हो रहा है अब कहो अब क्रोध शांत हुआ तुम्हारा सत्य है क्रोध में क्रोधी व्यक्ति स्वयम का ही नाश करने पर आतुर हो जाता है मैं क्रोध वश कितना बड़ा अनर्थ करने जा रहा था एक बार पुनह मैंने अपने क्रोध को इतना बढ़ने दिया और जिसका दुख है मुझे किन्तु, किन्तु ये मैं अभी भी नहीं समझ सका कि तुम इस भौम की इतनी रक्षा क्यों कर रहे हो जब मैं तुमें वो द्रिश्य दिखाऊंगा, जो मैं देख चुका हूँ, तो इसका कारण तुम भी स्वतही समझ जाओगे मैं बृत्वी हूँ, मेरे अपनी कोई संतान नहीं, आपके स्वेट की जो फून मुझ पर गिरी, उस्ते इस बालक का रूप ले लिया महादेव, आप उसे मेरे पुत्र के रूप में भेट दे दीजे आज से तुम्हारा पुत्र कहलाएगा, और तुम्हारे नाम से जुड़कर, इसका नाम होगा भोम, भोम, भोम परम ब्रम, महांगनपती के इस दिविसोरूप के दर्शन पाकर धन्य हो गया मैं प्रणाम गडेश जी भोम, मुझे ग्यात हो चुका है कि आप मेरे ब्राता है ब्राता? भोम, आपने मुझे पूर्व में ही क्यो नहीं बता दिया पिताश्री के ही पुत्र है, मेरे ब्राता है पुत्र भोम ने इसका प्रयास तो किया था जब पुत्र भोम को ग्यात हुआ कि उसके पिता और कोई नहीं स्वयम महादेव है तो वो उनसे भेट करने कैलाश गया था आप कैलाश आये थे? किन्तु कब? आपके जन्म दिवस पर जब कैलाश में आपका जन्मोच सब मनाया जा रहा था तब मैंने कैलाश में प्रवेश करने का प्रयास किया था किन्तु महादेव की दो गड़ों ने मुझे वहाँ प्रवेश द्वार पर ही रोग दिया मेरा बहुत अपमान किया और मुझे वापस लोटने को कहा उसी दिवस से भौम इस अशा में तपस्या कर रहा है कि महादेव उससे प्रसन्न होंगे उससे दर्शन देंगे और अपने पुत्र के रूप में सुईकार करेंगे आपको कैलार से अपमानित होकर लोटना पड़ा ओ, तभी आपको मुझे से इतने इर्शिया, इतना द्वेश है और इसलिए मुझे आपकी ये उग्रू उर्जा निरंतर प्रभावित कर रही है क्योंकि आपकी उग्रता का लक्षे तो मैं ही हूँ ना कैलाश में आपका अपमान सर्वता अनुचित था किन्तु अब मैं उस अनुचित को उचित बना दूँगा मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ अब कैलाश में आपका सम्मान होगा और आपको वही अधिकार प्राप्ट होगा जो महादेव पुत्र के लिए उप्यूगत है ब्राता भॉम आप मेरे साथ कैलाश चलिए गणेश जी मैं आपके साथ सहर्ष कैलाश चलूँगा किन्तु मेरा एक अनुरोध है मा भी हमारे साथ चलेंगी नहीं पुत्र अपने पिता से भेंट करने के लिए ये यात्रा तुमें ही करनी होगी मेरी किसी भी यात्रा का आरंब और अंध आपके विना कैसे संभव है मा यदि आप नहीं चलेंगी तो मैं भी नहीं जाओगा ब्राता बहुम कदाचित उचित कह रहे है आपको भी साथ आना ही होगा माता उचित है पुत्र मैं भी चलूँगी चलिए मुशक जी हम भी कैलाश जाकर ब्राता बहुम के स्वागत की तयारी करते हैं इस बार इनका बहुत भव्य स्वागत होगा ये मेरा वचन है अरे अरे और थोड़ा उपर जिससे दूर से भी ये सजावट स्पष्ट दिखाई दे हाँ अब उत्तम है बहुत सुंदर प्रतीत हो रहा है अब पुत्र गनेश मा मैं आज बहुत ही उत्साहित और आनंदित हो क्योंकि आज कहलाश में एक अत्यन्त विशेश व्यक्ति का आग्मन हो रहा है और ये सब कुछ उन्हीं के स्वागत के लिए हो रहा है मा किन्तु पुत्र गनेश कौन है ये विशेश अतिती थी ये तो बताओ हाँ हाँ मा हाँ मैं अवश्य बताओंगा किन्तु आपको उनके लिए अपने हाथों से विशेश खीर बनानी पड़ेगी आप बनाएंगी ना खीर अवश्य गनीश इसके पूर मैंने तुम्हें कैलाश पे किसी के भी आगमन पे इतना प्रसन नहीं देखा अवश्य ये अतिती अत्यांत विशेश होंगे अपने पुत्र के इन विशेश अतिती के लिए मैं खीर अवश्य बनाऊंगे कहां कहां से कैसे कैसे बड़े बड़े भ्रम पाल कर यहां बहुत जाते मूर खग्यानी कभी तरपन में मुख देखा है अपना चलो प्रस्थान करो यहां से पुत्र भॉम मा मुझे चिंता हो रही है मैं व्याकुल हो रहा हूं कि कहीं माता पारवती और पिता महादेव ने मुझे सुईकार नहीं किया तो ऐसा संदेवी मन में क्यों ला रहे हो पुत्र भॉम देखो मार्क कैसे पुश्पो से सज्जित है इस मुख्य द्वार पर ये तोरन देखो इसका अर्थ है गणेशी ने महादेव और माता पारवती से तुम्हारी चर्चा अवश्य की होगी जिसके परिणाम स्वरू संपूर कैलाश नुमारे स्वागत की प्रतीक्षा कर रहा है तो शीगृता कीजिये न मा वो आते ही होंगे मैं यहाँ सब कुछ समाल लोंगा आप जाहिए अरे पुत्र जाती हूँ खिंतु गणेश ये तो बताओ कि आ कौन रहा है कुमार काथ जी महादिल के पूत्र आपके और प्रभू के भराता रहे है आपके प्रभू महादिल के पूत्र हमारा भरता क्या मुश्च जी क्या कहा आपने माता ऐसे स्वार में क्यों पूछ रही है, क्या मैंने कुछ अनुचीत कह दिया गनेश, मूशक जी ने जो अभी कहा, क्या वो सत्य है वो, वो मा गनेश, मैं कुछ पूछ रही हूँ तुमसे, जो मूशक जी ने अभी कहा, क्या वो सत्य है हाँ मा गणेश ये सब क्या है यदि तुम्हें कुछ ग्याद था तो वो मा को पूरू में बताना चीह था यदि मा को नहीं तो मुझे इस बता देते अब मुझे बहुत चिंता हो रही है मा भी अध्यधिक प्रसन्य नहीं प्रतीत हो रही है और ये ये क्या कहा तुमने हमारा एक अन्य भ्राता भी है ये तुम क्या अनर्गल बाते कर रहे हो गणेश मेरा केवल एक ही अनुच है और वो तुम हो मेरा कोई दूसरा अन्य भ्राता हो ये नहीं सकता, कदा पिने मुझे खमा करते हैं प्रभू, मैंने तो सुचा था, ये सुनकर माता प्रसन होंगी, ये मुझे कैसे भूलोगा है प्रभू? स्वयम को दोश मत दीजिये मुशक जी, आपने जो कहा, आपके उत्सा में आपके मुख से निकल गया, किन्तो चिंता मत कीजिये मुशक जी, मा जब ब्राता भॉम से मिलेंगी, तो उन्हें शेश प्रशनों के उत्तर भी मिल जाएंगे, किन्तो अब ये ध्यान रखना है, कि प्राता भॉम के कहलाश में प्रवेश के पूर्व, मध्य में ही कोई व्यवधान न उत्पन्न हो जाए, स्वामी, उमा, आप एतनी व्याकुम क्यों है, क्या हो अब रिये, स्वामी, क्या आपको ग्यात है आज कहलाश में किसका आगमन होने वाला है, जिस विशिष्ट अत जिस विशिष्ट अतिति के स्वागत का उत्तरदायत तो आपके और मेरे कंधों पर ही है, अले नंजी, वो देती है, क्या तोटला जी, कहां देखूं और किधर देखूं, अले नंजी भी वो देती है, मैं भोम, महादेब पुत्र हूँ, उनसे भेट करने आया हूँ, ये तो वही है जो गणेश जी के जन दिवस पर आया था, और आज जब कैलाश विशेश अतिति के आने की तयारी कर रहा है, तो ये यहाँ पुना कोई नेया व्यवधान डालने आ गया, ये दोनों तो वही गण है, जिन्नों ने मेरा अपमान किया था, नाम के आगे भी कोई परिशा है तुमारा, कैलाश जैसे पवित्र स्थान पर असत्य कोशत्य कहने की दृष्टा करते हुए लच्चा नहीं आती तुम्हें, तुम यहां से चाते हो, अनिता मैं तुम्हें यहां से चाने के लिए विवश्च करूँ, अने दो इसे, पिछली बार यूँ ही जाने दिया था, किन्तो इस बार अवश्य दंदित करें के, तुझे तो प्लतीत होता है, यह तेलाज पर अवश्य तो आतांती उत्पन में तलने आया है, यह कौन होता है कैलाज में अशान्ती उत्पन करने वाला, आज भी कितने क्रोध का भाव है इनके बुख पर, नहीं, यदि मा की उपस्तिती में इन्होंने मेरा अपमान करने का दुस्सा हस किया, तो मैंने शमा नहीं करूँगा, अन्ठीक कर दूँगा इन दोनों का, विश्वास रखो पुत्र, इस बार तुमें कोई अपमानित नहीं करेगा, यहाँ जो होगा, वो पुत्र गणेश के वचना अनुसार ही होगा, उमा, बताओ कौन आ रहे कैलाश, आपका पुत्र, किन्दु गणेश तो लोटाया था, तो क्या कार्थी के कहीं गया था, और अब लोट रहा है, नहीं स्वामी, गणेश नहीं, कार्थी के नहीं, आपका, आपका एक अन्य पुत्र, उमा, ये आप क्या कह रही है, कौन सा अन्य पुत्र? आपका थृत्य पुत्र आ रहा है आज, मेरा थृत्य पुत्र? कौन सा थृत्य पुत्र? अगर तुमने एक कदम और आगे बढ़ाया तो मैं तुम्हारी हट्टियां तोड़ दूँगा रुको रुको तुम यहाँ पुना लोटाएं। इसमरण नहीं पूर में क्या कहाता तुम्से। इसमरण है। भली भाती इसमरण है। पर इस बार मैं ऐसे नहीं जाँगा। इस बार में तुम्हें वो पार्ट जिखाऊंगा कि जिसका इस्म्रण कर तुम सारी उत्तंडता भूल जाओगे प्रतीत होता है तुम ऐसे नहीं मानोगे अकस्मात मेरे भीतर ऐसा क्या हुआ जिसके कारण मैं इतना तीवरोर और आवेशित हो उठा कैलाश में आपका स्वागत है ब्राता भॉम भॉम बर्थात ये महादेव के तृतीव पुत्रोण और गणेश जी के विशेष अधिधी है मैं भॉम महादेव पुत्र हूँ कहां कहां से कैसे कैसे बड़े बड़े भणपाल कर यहां बहुँच जाते हैं मूर घंज्यानी कहते हैं महादेव पुत्र भॉम है जब पुना आओगे तो अपना महत्व बढ़ाने के लिए शिव पुत्रहूं ये मत्याना आपने उचित सुना नंदी जी ये भौम जी है हमारे ब्राता अब आप इनका स्वागत उसी प्रकार से कीजिए नंदी जी जैसे आप मेरा और भहिया का कैलाश लोटने पर करते है अज्यानित आवश पूर्व में हमने आपके साथ जो भी रुखा वैवार किया उसके लिए शमा प्रारती है कैलाश में आपका स्वागत है ब्राता भॉम अब मा और पिता श्री से आपकी भेट होगी देखिएगा आपको देखकर मा अत्य अंतानंदित हो उठेंगी मैं इस बात से बिलकुल भी प्रसन नहीं हूँ नाथ उमा आप क्या कह रही है ये मैं समझने में समर्थ हूँ गणेश और कार्तिके का एक और भ्राता आ रहा है आज और कुछी समय में वो यहां पहुचने भी वाला है अब आप ही बताईए नाथ ये सुनकर कैसा प्रतीत होना चाहिए मुझे तो अस यूबक से क्या कहूंगी आप ही बताईए जगत जननी हूँ मैं आदी शक्ती हूँ किन्तु एक पत्नी भी हूँ और मेरे स्वामी का एक और पुत्र है जिसका मचे कोई ग्यान नहीं ये सूचना अचानत प्राम्त कर क्या मेरा विचलित होना अनुच्छत है मा कितना तेजस्वी है ये यूवक कितना करिमा माई व्यक्तत्व है इसका कैसी असाधारन सकारात्मक उचा का स्वामी है कितना मंगल है मा यही तो है भाया भौम हा मा यह हमारे ब्राता है मा ये क्या हो गया था मुझे मैं ये कैसे भूल गई कि जगत जननी हूँ मैं और इस नाते तो इस संसार के सभी प्राणी मेरी ही संताने हैं फिर मैं व्यर्थ में क्यों आंदोलत हो रही थी पुत्र भूम उठो पुत्र माता महादेव मैं भौम हूँ भूमी नंदन और महादेव आप ही मेरे पिता हैं आपके रोश से आपके मस्तक पर जो स्वेद बून उत्पन हुई थी उसी से मेरा जन्म हुआ है और कदाचित मेरे भीतर से अंगार रूप क्रोध प्रस्पुटित होता है और इसी लिए मैं अंगारक के नाम से भी जाना जाता हूँ देवी पार्वती मेरी कोई संतान नहीं थी तो महादेव ने मुझे पर क्रिपा कर भॉम को मुझे दे दिया और मा मेरी जन्म दिवस पर भाईया भॉम के अलाश भी आये थी किन्तु कुछ गण ने उन्हें अपमानित कर के लाश द्वार से ही लोटा दिया था उन्हें भीतर नहीं आने दिया था मा हमें शमा कर दीजे माता वो गण हमी थे क्यात नहीं क्या हो गया था उस समय हमें ऐसे जैसे किसी के प्रभाव से क्रोथ क्रोथ हम पर छागया हो आप उचित कह रहें या नंदी जी आप से कोई भूल नहीं हुई आपने वैसा व्योहार मेरी उगरूर जासे प्रभावित होकर किया माता मुझे शामा कर दीजिए मेरी उगरूर उर्जा गड़ेश जी को भी प्रभावित करती रही आपके इस मनोहर रूप पर जिसकी भी द्रिष्टी पड़ेगी चंद्रदेव वो कलंकित हो जाएगा मुझे चंद्रदेव को शाप देने का कोई पस्तावा नहीं है पिता श्री किन्तु मेरा इस में कोई दोश नहीं है ये उर्जा तो स्वता ही मेरे शरीर से उत्पन होती रहती है और इसी उर्जा के कारण सदय मेरी उपेक्षा होती है उपेक्षा और तुम्हारी पुत्र किसमें इतना साहस है कि वो तुम्हारी उपेक्षा करे तुम्हें तो देखकर ही मेरे हृते में साकारात्मक उर्जा का प्रवा हुआ था इसलिए मैंने तुम्हें मंगल नाम से पुकारा और आज से, अभी से, तुम सभी के द्वारा मंगल नाम से संबोधित किये जाओगे मेरा पुत्र मंगल आज प्रथम बार हमारे निवास कैलाश आया मुझे उसका उच्चत स्वागत करना चाहिए ओंधर नी गर्भ संभूतं वित्युत कांति समभ्रवं तुमारं शक्ति है तैंचर मंगलं प्रणमाम्याश आयुष्मान पवब पुत्र पुत्र मंगल, मुझे ग्या थे तुम्हारे मन में क्या प्रशन उठ रहे हैं मुझे तुम्हाई तपसा का पूर में अभास हो चुका था और मैं तुम्हारे तपसे अत्यंत प्रसंद हूँ पिताश्री, जब आप अपने भक्ति की तपस्या से प्रसंद होते हैं, तो उन्हें सदैव वर्दान देते हैं तो ब्राता मंगल को भी वर्दान स्वरूप उनका उच्जित स्थान मिलना ही चाहिए ना पुत्रमंगल, मैं तुम्हें वर्दान स्वरूप, नव ग्रहों में एक रह का स्थान देता हूँ ये तो अतियुत्तम वर्दान है पिताश्री पुत्रमंगल, तुम चिंता मत करो, तुम्हारा स्थान तुम्हारी मा के साथ ही होगा नव ग्रहों में तुम अपनी मा देवी प्रिच्वी के साथ ही रहोगे तुम स्वयम, मंगल ग्रह के सौमी बनकर वहां वास करोगे ताकि प्रिथ्वी का जन जीवन तुम्हारी उर्जा से कुछी दूरी पर रह सके सप्ताह के तृत्य दिवस का नाम तुम्हारे नाम पर आधारित होगा और उसे मंगल वार पुकारा जाएगा मंगल ग्रहे प्राणियों के जीवन के प्राकरम, शारेरिकूर्चा, आद्मिश्वास, शक्ति, क्रोध, आवेश और वीर्ता शाशित, कार्यों कर प्रतिनिथी करने वाला ग्रह होगा बिना मंगल की शुब दृष्टी के कोई भी प्रशासिनिक अधिकारी शाशक अथो वीर योधा नहीं बन सकेगा तुम्हारा रत्न मुंगा होगा, प्रतेक लाल वस्तु का संबन तुम से चुड़ा होगा और तुम्हारा वाहन भेड होगा पिताश्री आपने मुझे सुईकार कर इतना उचिस्थान प्रदानकर करतार्त कर दिया किन्तु क्या मुझे आपसे एक ब्रश्न पूछने की अनुमती है? हाँ पुत्र, अवश्य क्योंकि मैं गणेश की प्रतिक्षा कर रहा था क्या, मेरी प्रतिक्षा पिताश्री? हाँ, क्योंकि यह सब गणेश के माध्यम से ही होना था क्योंकि गणेश का नाम मंगल, अर्थात, अंगारक से जुड़ना था कहो गणेश अब चुनाव तुम्हे करना है क्या अपना नाम अंगारक से जोड़ोगे ये तो मेरा स्वभाग्य होगा पिता श्री ब्राता मंगन अंगारक नाम से भी विख्यात है इसलिए आज से जो भी चतुर्थी मंगलवार की दिवस पड़ेगी उसे क्रिश्ण पक्षिकी चतुर्थी के नाम से जाना जाएगा और अंगारक चतुर्थी का व्रत करने वाले को वर्ष भरकी चतुर्थी का फ़ल एक साथ प्राप्त होगा भ्रादा मंगल आप भी मेरे ही समान एक योध्धा है इसलिए मैं भी आपको एक वर्दान देता हूँ आज से आपका वार मेरा वार होगा जो भी मंगल वार के दिवस मेरी पूजा करेगा मैं अधाशीगर प्रसन्न होकर उसकी मनो कामनाई पूण करूँगा और पिताश्री के कथना नसार मैं आपको आपका वाहन भी प्रदान करता हूँ दीरग समय से अपने पिता का साथ पाने को आतुर था मैं और आज ये मेरा परम सौभाग्य है कि ना केबल मुझे अपने पिता का इसने हाशीश प्राप्त हुआ अपितु एक अत्यांत इसने ही परिवार भी मिला और ये सब आपके कारण हुआ है गडेशी मैं आपसे इतनी इरश्या करता था कि आपसे युद्ध करना चाहता था किन्तु आपने मुझे इतना सब परदान कर किरतार्थ कर दिया ब्राता मंगल जो भी होता है वो मा और पिता श्री की इच्छा से ही होता है समझे ये भी उन्हीं की लीला है अब आप जाकर अपने दायत्व का कार्य भार समालिए ब्राता 2 1 1 2 3 2 1 2 2 2 2 1 किसका दुश्कृत है ये किसने किया है ये भयंकर अपराद महाराज महाराज ग्यानरी ये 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 गडेश ने किया है महादेपुत्र गडेश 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 स्वामी देखो दकिनी कितने निर्ममता से मैंने पिता का वद्ध किया है उस गणिश ने अब मैं उसे नहीं चुड़ूँगा जिसने मेरे पिता को मुझसे छीना है अब उस गणिश को उसके पिता से चीन कर मैं उसे दूर कर दूँगा स्वामी आपके पुत्र का जन्म होने वाला है मैं चाहती हूँ कि तब तक आप मेरे साथ रहे अपने पुत्र के जन्म के पश्चात आप अपना प्रतिशोद लेने अवश्य चले जाईएगा उजित है मैं अभी रुकता हूँ क्योंकि मेरे पुत्र को भी देवताओं का संहारक बनना है उसके नेत्र खुलते ही मैं उसे देवताओं के प्रतिग्रणा से भर दूँगा मेरे पिता और मेरे समान देवताओं के लिए भयंकर सत्रुता का भाव होगा उसके मन में मेरे पुत्र का जन्म होने लिवाला है दकिनी वो भी देवताओं का अंत करने की प्रतिक्षा नहीं कर सकता अब मैं गणेश को पराजित करूँगा और मेरा पुत्र देवताओं को अनुझ गणेश तुमने भ्राता मंगल के साथ सर्वता उचित किया वो बहुत ही सौभाग्यशाली होते हैं जिन्हें पिता का स्निह प्राप्त होता है और तुमने भ्राता मंगल को पिताश्री से मिलाने का महान कारे किया है इसके लिए मुझे तुम पर गर्व है अनुच ये है मेरा पुत्र जो देवताओं का महाशत्रू बनेगा अपने पुत्र को नाम दीजे स्वामी ये मेरा पुत्र है दुर्बुधि पुत्र जैनारी का पुत्र जो मेरी और मेरे परिवार की परंपरा का उत्तराधिकारी बनेगा जो देवताओं के प्रती हमारी शत्रूता का उत्तराधिकारी बनेगा ये मेरा पुत्र है मेरी अनुपस्थिती में हमारे पुत्र की उचित देख रेख करना त्यूंकि अब मेरे प्रस्थान का समय आ गया है कहां जा रहे हैं आप स्वामी? अभी तो आपके पुत्र का जन्म हुआ है दकेनी, मैंने तुम्हें वचन दिया था अपने पुत्र के जन्म तक मैं यहां रुकूंगा किन्त उस मरण रहे मेरे पिता के प्रती मेरा रेण तुम्हारे और पुत्र सुबोध के प्रती मेरे कर्तवे से कहीं बढ़ कर है अब मैं जाकर उस गणेश से अपने पिता का प्रतिशोध लूँगा अब मैं तभी लोटूंगा जब मैं उसका वध कर चुका हूँगा वो मेरे पिता का वधिक है गणेश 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 ये क्या हुआ भी? क्या मेरे पुत्र सुबोध ने गणेश का नाम सुन उसके सम्मान में अपने हाथ चोड़ लिये? नहीं, गणेश के प्रती इसकी आस्था कतापी नहीं हो सकती पुत्र गणेश, पुत्र मंगल को उसका उचच स्थान और अधिकार दिलाने में प्रमुक भूमिका निभाकर तुमने अत्यांत उत्तम कारे किया है पुत्र तुमने ना केवल एक पुत्र को अपने पिता से मिलवाया अपी तो तुमने ये भी सुनश्चित किया कि मंगल की उर्जा संसार के लिए हितकर होगी हाँ माता जब मेरी भी ब्राता मंगल से प्रथम भेंट हुई थी तो मुझे उनके क्रोध का आभास तो हुआ ही किन्तु उनके भीतर समाहित सकारात्मक उर्जा से भी में प्रभावित हुआ हाँ मा और इससे अधिक आनंद की और क्या बात हो सकती है कि पिता श्री ने ब्र एक पिता के लिए स्यधिक संतोष की क्या बात हो सकती है कि संसार में उसके पुत्र को उप्युक्त स्थान प्राप करने के साथ यदोचितमान सम्मान भी प्राप्थ हो मुझे अपनी सभी पुत्रों पर गर्व है स्वामी यदि अभी आपके और भी पुत्र शेश है जिनसे मैं अन्भिक्य हूँ तो उनका परिचय भी दे ही दीजिया ओमा मैं तो जगत पिता हूँ संपूर्ण जगत के सभी जीव मेरी संतान है यदि मैंने अपने असंख्य पुत्रों का परिचे दिना आरम किया तो उसका अंत ही नहीं होगा तो मैं ध्यान कैसे करूँगा ये द्वनी? ये द्वनी तो शुप संकेत नहीं है अब मैं जाकर उस गणेश से अपने पिता का प्रतिशोध लूँगा अब मैं तभी लोटूँगा जब मैं उसका वद्ध कर चुका हूँगा मुझे शीगर कुछ करना होगा पिता श्री, मा, भाईया गणेश, क्या हुआ? तुम अचानक इतने चिंतित क्यों हो गए? भाईया, असुर दुरबुद्धी का पुत्र ज्यानारी कैलाश आ रहा है मुझसे युद्ध करने ये असुर कभी नहीं सुद्रेंगे आने दोर में इस संकट को उसके अरंब से पूर्वे ही समाप्त कर दूँगा मैं नहीं भाईया, रुक जाएए आपको कुछ करने की कोई आविशक्ता नहीं है भाईया क्योंकि मैं ही अद्रिश्य हो जाऊँगा अद्रिश्य? अद्रिश्य हो जाऊँगा? और आप सब भी अद्रिश्य हो जाएए ये ये क्या कह रहे हो तुम गणेश? हम अद्रिश्य हो जाएं उस असूर से छिप जाएं तुम ऐसा सुझाओ भी कैसे दे सकते हो गणेश? तुम प्रथम पूज्य हो गणेश और मैं देल सेना पती मा आदी शक्ती है और पिताश्रिक स्वयम देवा दीदे महादेव और तुम चाहते हो कि हम उस असूर से भाइबीत होकर छिप जाएं नई गणेश नई पुत्रकार्थिके मैं तुम से सहमत हूँ किन्तु यदि गणेश हमें अद्रश्य होने का सुझा दे रहा है तो उसके पीछे उसकी अवश्य कोई लीला होगी उसकी कुशागर बुद्धी से उत्पन उसकी कोई योज न होगी क्योंकि पुत्र गणेश अधर्मियों से युद करने से पीछे हटने वालों में से तो कदापी नहीं भाईया अब आप अभी मुझसे कोई प्रश्न मत पूछिए क्रिपिया बस अत्रिश्य हो जाएए अन्यता विलंब हो जाएगा तो ये है गणेश का निवास स्थाम कहा हो गणेश बहारा हो वद्रिश्ट कनेश यहीं कहीं छिपा होगा जाओ ढूडों से हम सबी अद्रिश्य तो हो गए हैं किन्तु यदि भहिया का क्रोध जागरित हुआ तो ज्यानारी का अन्त तो हो गा ही उसके साथ साथ मेरी योजना भी विपल हो जाएगी गणेश मेरे पिता का वद्ध करते समय तो भैबीत नहीं हुए तुम तम उसने क्यों छुपे हो बहार निकलो गणेश और सामना करो अपने काल का इस दुष्ट का इतना दुस्साहस पिताश्री के ध्यान स्थल में प्रवेश करने जा रहा है यदि इस पावन स्थल पर इस दुष्ट ने अपना पक भी धरा तो मैं इसका बद ही कर दूँगा महराज यहां तो कोई भी नहीं है प्रतीत होता है तुम मेरे भैसे कहीं भाग गये हो गणेश किन तु भाग कर जाओगे कहां संसार के किसी भी कोने में छुपे होगे वहीं से ढूंड के लाओंगा तुम्हें मा, पिताश्री, मेरा सुझावस विकार कर अध्रिश्य होने के लिए आपको कोटी-कोटी धन्यवाद स्वामी, पुत्र कार्टी के इतने आवेश में क्यों है? उमा, कार्टी के एक योधा है शत्रु को अपने प्राकरम से प्राजित करना उसका धर्म है शत्रु उसके निवास में प्रवेश कर उसके परिवार के निकट पहुंच चुका था किन्दु कार्टी के गनेश की योजना पालन करने है तू उस शत्रु को युद के लिए नहीं ललकार सका उस असूर का वद नहीं कर सका इसलिए उसका क्रोधित होना तो सुभाविक ही है स्वामी, तो फिर मैं अभी जाकर कार्टी की को समझाती नहीं उमा गनेश उसके साथ गया है तो इस थिती को उसे ही अपनी किसी विलक्षन युक्ती से सम्भान ले दीजिए हिंद ग्यानारी का अंचिकना है सानधाउचे थोता बहार निकलो गनेश और सामना करो अपने काल का वो दुष्ट गनेश यही घही छिपा होगा गनेश मैं कह रहा हूँ अपना यह परिहास बंद करो और मुझे मेरा दंड लोटा दो मुझे ग्यात है भहिया आप ग्यानारी पर बहुत क्रोधित है किन्तु मेरे पास उसे उसके सपरात का दंड देने का एक उचितोपाई भी है भहिया